हेलो व्यूअर्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं निहारी की रेसिपी। निहार एक उर्दू वर्ड है जिसे अरबी में नहार कहा जाता है। इसका मतलब होता है सुबह, यानी कि निहारी जो है जो सुबह के वक्त यानी कि सूर्योदय के बाद खाए जाने वाले पकवानों में से एक है। निहारी का इस्तेमाल कई वर्ष पहले दिल्ली में दवा के रूप में हकीमों द्वारा किया जाता था। ये डिश जितनी हेल्दी और टेस्टी है उतनी ही आसान इसकी रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। हमने प्रेशर कुकर में चार टेबलस्पून तेल अच्छे से गर्म कर लिया। इसमें हम खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसालों में हमने यहाँ पर लिया है एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, तीन हरी इलायची, दस काली मिर्च, फूल चक्री और चार लौंग। इन खड़े मसालों को हम कुछ सेकंड तक तेल में अच्छे से सोटे कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज और प्याज को हम तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी सॉफ्ट ना हो जाए। अब देख सकते हैं कि कुछ देर तक तेल में फ्राई करने के बाद प्याज सॉफ्ट होने लगी है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे नल्ली। तो हमने यहाँ पर 750 ग्राम नल्ली ली है। स्वाद अनुसार नमक ऐड करके एक गिलास पानी ऐड कर देंगे। प्रेशर कुकर को लीड से कवर करके हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो करेंगे और लो फ्लेम पर इसे 15 मिनट के लिए और पकाएंगे। नल्ली को हमने प्रेशर कुकर में पकने के लिए रख दिया है। तब तक हमने तेल में दो मीडियम साइज़ की प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया। इसका इस्तेमाल हम गार्निशिंग के लिए करेंगे। देखिए, इसी तेल में हमने प्याज को अच्छे से फ्राई कर लिया। अब इस तेल की क्वांटिटी तीन टेबलस्पून है। इसमें हम ऐड कर देंगे एक टेबलस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट और हमें इसे तेल में अच्छे से सोटे कर लेना है एक मिनट तक। लो फ्लेम पर तेल में अदरक और लहसुन के पेस्ट को एक मिनट तक अच्छे से सोटे करने के बाद हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे, जैसे कि दो टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर।
साथ ही में हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। मिक्स कर लेंगे और हमें इन मसालों को अच्छे से भून लेना है। सूखे मसालों के साथ हम इसमें निहारी मसाला भी ऐड कर देंगे। तो आप यहाँ पर किसी भी ब्रांड का निहारी मसाला ऐड कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर 20 ग्राम निहारी मसाला इसमें ऐड कर दिया। मिक्स कर लेंगे और लो फ्लेम पर हमें इन मसालों को अच्छे से भून लेना है। ये देखिए, पाँच मिनट तक हमने इनको तेल में भून लिया। सारे मसाले अच्छे से भुन चुके हैं और इसका तेल भी सरफेस पर आने लगा है। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे प्रेशर कुकर में बॉईल की हुई नल्ली। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम इन मसालों के साथ लो फ्लेम पर 10 से 12 मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे। देखिए, लो फ्लेम पर हमने इसे कवर करके 10 से 12 मिनट के लिए पकाया और बीच-बीच में हमने इसे चेक भी किया था। इस स्टेज पर हम इसे एक बार और चेक कर लेंगे और अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। पानी हमें इसमें डेढ़ गिलास ऐड करना है। मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर इसमें उबाल आने देंगे। अब हमें इसमें ऐड करने के लिए कॉर्नफ्लोर की स्लरी तैयार कर लेनी है। तो हमने एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर लिया है। इसमें हम तीन से चार टेबलस्पून जितना पानी ऐड करके इसकी स्मूथ सी स्लरी बना लेंगे। तो इस तरह से हमने इसकी स्मूथ सी स्लरी बना ली है जिसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं है। ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद जब एक उबाल आ जाएगा तब हम इसमें ये स्लरी ऐड कर देंगे। तुरंत हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्स ना पड़ जाए। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। साथ ही में हमारी जो निहारी है वो बनकर बिल्कुल तैयार है। ये देखिए, इस तरह की हमें इसमें कंसिस्टेंसी रखनी है। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे गार्निश करेंगे। हमने जो प्याज फ्राई करके रखी हुई है उसे हम इस वक्त गार्निशिंग के लिए ऐड करेंगे। यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊं कि हम जब निहारी को बॉईल करते हैं तो वो मटन पर डिपेंड करता है कि बॉईल करते वक्त उसे कितनी देर लगती है। हमने जो मटन लिया है उसे हमने हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो करके पंद्रह मिनट तक बॉईल किया। अगर आपका मटन अच्छे से बॉईल नहीं होता है तो आप उसे कुछ देर तक और प्रेशर कुकर में बॉईल कर सकते हैं। गार्निशिंग के लिए हमने इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया और अदरक की स्लाइसेस ऐड कर दी। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे शिमला मिर्च, जिसको हमने इस तरह से स्लाइसेस में कट कर लिया है।
तो खाने के लिए तैयार है जायकेदार निहारी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय। और जाते जाते प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।